नमस्कार, Live Cities में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रीति झा। इस वक्त की बड़ी खबर स्कूल में छुट्टियों को लेकर सामने आ रही है। शिक्षकों को स्कूल में छुट्टी मिले उसको लेकर सामने आ रही है। और देखिए, शिक्षा विभाग की तरफ से बड़ी खबर सामने आ रही है। और अब जहां शिक्षकों का गुस्सा फूट पड़ा था महापर्व की छुट्टी को लेकर कि इतनी कम छुट्टी है, तो अब स्कूलों में दी जाने वाली छुट्टी को लेकर बड़ा फैसला लिया गया है और इसे बढ़ा दिया गया है। देखिए, अब स्कूलों में छुट्टी जो है वो 6 नवंबर से लेकर 9 नवंबर तक जो है वो रखा जाएगा। और ऐसे में आप समझ रहे हैं कि जहां इसको लेकर जो स्कूल के शिक्षक हैं, राज्य भर के जो शिक्षक हैं, उनका गुस्सा फूट पड़ा था और कह रहे थे कि दिवाली के दिन केवल एक दिन की छुट्टी मिली है और वही जो महापर्व होता है, ऐसे में लोग कैसे अपने घर जा पाएंगे, कैसे त्योहार मना पाएंगे। और यह नियम रखा गया था कि नहाए खाए और खरना के दिन शिक्षकों को स्कूल आना होगा। लेकिन अब इस छुट्टी में कैलेंडर में बड़ा बदलाव किया गया है। महापर्व को लेकर ये बदलाव किया गया है और आदेश जारी किया गया है। जी हम आपको बता दें तो ये कहा गया है कि अब 6 नवंबर को भी स्कूलों में छुट्टी रहेगी। 6 नवंबर से लेकर 9 नवंबर तक छठ में छुट्टी जो है वो दी जाएगी। इससे आप समझ सकते हैं कि जो शिक्षक है उनके लिए ये बड़ी खबर है और बड़ी खुशखबरी है। तमाम वैसे शिक्षक जो इस महापर्व को करने के लिए जा रहे थे, व्रत रखने वाले थे और उनकी परेशानी जो है वो बढ़ने वाली थी, क्योंकि अगर नहाए खाए और खरना के दिन शिक्षक स्कूल जाएंगे तो वो ये त्योहार कैसे मना पाएंगे, वो व्रत कैसे रख पाएंगे, नहाए खाए जो होता है वो कैसे कर पाएंगे, खरना कैसे कर पाएंगे, उसका प्रसाद कैसे बना पाएंगे। इन तमाम चीजों को लेकर दिक्कत जो है वो आ रही थी और राज्य भर के जो शिक्षक हैं उनका गुस्सा फूट पड़ा था और कहीं ना कहीं यह कह रहे थे कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से इसको लेकर मांग करेंगे कि जो महापर्व है उसमें 3 दिन की छुट्टी आखिर क्यों दी गई है, इसे बढ़ाया जाए। और इन तमाम चीजों को लेकर अब बड़ा आदेश जो है वो जारी किया गया है और छुट्टी को बढ़ा दिया गया है। बता दें तो पहले 7 से 9 नवंबर तक ही छुट्टी जो है वो मिली थी और माध्यमिक शिक्षा निदेशक का जो आदेश है वो जारी किया गया है और खरना के दिन भी छुट्टी रहेगी, यानी कि घर पर खरना मना सकेंगे जो शिक्षक थे वो। पहले यह भी आपको जानकारी दे दें तो दीपावली से छठ तक की छुट्टी की मांग जो है वो उठी थी और इसकी मांग हो रही थी कि लंबी छुट्टी मिले और वही छुट्टी कैलेंडर में बदलाव जो है वो किया गया है। पहले दीपावली से छठ तक की छुट्टी मिलती थी और खरना के दिन छुट्टी जो है वो अब दी गई है। ऐसे में आप समझ रहे हैं कि किस तरीके से बड़ा फैसला जो है वो लिया गया है। 6 नवंबर को भी स्कूलों में छुट्टी रहेगी और शिक्षकों की छुट्टी को लेकर ये बड़ी खबर जो है वो सामने आई है। पहले 7 से 9 नवंबर तक ही छुट्टी जो है वो मिली थी और ऐसे में आप समझ रहे हैं कि महापर्व छठ को लेकर छुट्टी कैलेंडर में बदलाव किया गया है। ये आदेश जो है वो भी जारी किया गया है और अब ये बड़ी खबर निकलकर सामने आई। आज सुबह ही आपने देखा था कि कैसे Bihar के जो शिक्षा मंत्री हैं सुनील कुमार, उन्होंने इसके बारे में जानकारी दी थी और कहा था कि इस पर विचार जो है वो किया जाएगा। Live Cities पर आपने ये सुबह भी खबर देखी थी कि कैसे ये कहा जा रहा था कि स्कूलों में छुट्टी के आसार अभी खत्म नहीं हुए हैं। सुबह ये बातें कही जा रही थी शिक्षा मंत्री की तरफ से और शिक्षा मंत्री सुनील कुमार ने शिक्षकों की मांग खारिज नहीं की थी और टीचर की मांग पर विचार किया जाएगा, इसके बारे में भी उन्होंने कहा था। सरकार Bihar के शिक्षकों की मांग पर फैसला लेगी। देखिए, ये आज ही सुबह Bihar के जो शिक्षा मंत्री हैं सुनील कुमार, उन्होंने तमाम चीजों को लेकर कहा था और अब ये बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है कि महापर्व को लेकर, महापर्व छठ को लेकर छुट्टी का जो कैलेंडर है उसमें बदलाव किया गया है, छुट्टी को बढ़ाया गया है। जो 7 से 9 तारीख तक छुट्टी दी गई थी, अब इसे बढ़ाकर 6 तारीख से लेकर 9 तारीख तक किया गया है और अब वो तमाम शिक्षक जो हैं खुशी-खुशी महापर्व मना पाएंगे, त्योहारों में अपने परिवार वालों के साथ रहेंगे और खरना के दिन भी वो अपने परिवार वालों के साथ ही प्रसाद ग्रहण करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। धन्यवाद।